नमस्कार रहा है राममंदिर राममंदिर चिल्ला के सरकार बनाएंगे लेकिने ए हम पर सेन वर्क हो रहा है तुम्हारे चिल्लाने भाई अब कुछ होने वाला नहीं देखों सी एनर्सी सब पर बड़ा हंगामा काटी कुछ नहीं हुआ ठीके बहुमत की सरकार कुछ होने वाला नहीं है अगर वो सरकार जो है ऐसी होती कि टूटकर गिरेगी फिर उसमें दूसरी पार्टी वो हटा आहिफ एक कुछ को सकता है और उसमें तो कुछ नहीं होने मेनु Шण्त यह काम कर रहे हैं जो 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 है लोगों0 को जंता को अपने वाय दे करके वो चुनावजीते हैं और इतनी बड़ी सरकार वह से इसी पर करने कुछ रिए पर उसका hy old- When the Supreme Court नहें दो प्सक्षिंग कु उसको जनता को लगेगा कि यह मोदी ने कर दिया तो इसलिए उनको ही फायदा मिलेगा उनकी सरकार लूट ले जाएगी सारी फायदे और फिर से धूम मचा के आने वाली है बहुमत में क्यूंकि आप लोग ऐसे चिलाओगे इस पर 72 बार डिवेट होगी पता है मीडिया क्या क कर दूँगा 370 हटा दूँगा राम मंदिर का मुद्धा हल करूँगा सब हल कर रहे हैं कुछ गुना नहीं कर रहे हैं कोई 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 ऐसा चीज तो नहीं कर दिए ना कि आरातंगवादी बन गए हैं वो लोग उन्होंने जो लिखा था वायदे किये थे जनता ने जिस वाय हैं तो आप फालतों में चिलाने का कोई मतलम निए आप उस पर भास ही मत करो सांत हो जाओ उस उस मुद्दे को ले के आप सान्त रोगण से चिलाने की कोई चरोस नहीं है आप जितना वहाँ पे चिला रहे हों ना उतना उनको अलग से उसका प्रॉफिट मिल रहा है कोई मतलब ने किसी को कुछ नहीं होने वाला कोई कुछ बोले गाई ने इस पर आप यतना चिला होगे ना उतना वह उनको जो है सामने बैठ के डिबेट होगी और डिबेट के तो ऐसा आप लोग सूच रहे हो और सूची दिखते हैं क्या होता है